तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel total learning में। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बता दूं कि आज का जो सीरीज चलने वाला है ना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल होने वाला है आप सभी के लिए, क्योंकि दोस्तों हम लोग आज इस वीडियो में पूरे प्रीवियस ईयर में से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस को करने वाले हैं, जो कि 2021 के एग्जाम में आने के चांसेस बनते हैं। ठीक है, क्या आने के चांसेस बनते हैं उस क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो आप सब लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना और ज़्यादा से ज़्यादा उपस्थिति बना लो, जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा उपस्थिति बना लो, क्योंकि आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। साथ में प्रैक्टिस करते चलिएगा, जिसका आंसर पता रहे आप सब लोग कमेंट सेक्शन में बताते चलिएगा। तो चलिए दोस्तों, जो जो लोग हमारे चैनल पर नए होंगे, पहली बार होंगे, तो वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का आइकन को ऑल कर लीजिएगा, ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा। और प्रतिदिन हमारे साथ दोस्तों आप सभी लोग आठ बजे शाम में रेडी हो के रेडी होकर के जुड़िएगा। हमेशा आठ बजे शाम में आपको यहाँ पे पैरामेडिकल के लिए क्लासेस मिलेगी और पॉलिटेक्निक का भी बहुत जल्द स्टार्ट होगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और Telegram channel को मैं बता दूं दोस्तों, Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर से Total Learning रहेगा, वही Total Learning आप लोग सर्च करिएगा तो मिल जाएगा। तो आप सभी लोग सर्च करिए तो वहाँ पे ज्वाइन हो जाइएगा। जो लोग हमारे यूट्यूब पर है वही लोग आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा। तो चलिए, तो क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, फटाफट दीजिएगा आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच कब खेला गया? देखिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच, ठीक है, टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच कब खेला गया, यह 2020 में पूछा गया है। ठीक है, इस पर रिलेटेड और भी क्वेश्चंस को करेंगे कि इस टाइप से क्वेश्चन किस तरीके से और भी पूछे जा सकते हैं, उसको भी करेंगे। तो पहले आप सभी लोग इसका आंसर कर दो। ऑप्शन नंबर ए 2000, ऑप्शन बी है 2010, ऑप्शन नंबर सी 2005, ऑप्शन नंबर डी है उन्नीस सौ पंचानवे। तो चलिए यहाँ पे देखिएगा जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, सभी लोग मिलाइएगा। देखिए सभी लोग मिलाते चलिएगा आप सभी लोग। हाँ जी, तो यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? हाँ जी, ऑप्शन नंबर सी जो बता रहे हैं उनका राइट है 2005 ईस्वी में। ठीक है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच कब खेला गया? 2005 ईस्वी में। अब इसी तरीके से आपका पैरामेडिकल में पूछ देगा कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वर्ल्ड कप, ठीक है, क्या दोस्तों वर्ल्ड कप मैच कब खेला गया? वर्ल्ड कप, अब यहाँ पे टी ट्वेंटी हट करके वर्ल्ड कप क्रिकेट मैच कब खेला गया? जल्दी से कमेंट करके बताइए, आप सभी को पता है तो जल्दी से बताइए, पता है तो। हाँ जी, तो देखिएगा, हाँ जी सभी को सही है जी। हाँ जी, अठारह सौ चौवालीस ईस्वी में क्या हुआ था? वर्ल्ड कप मैच स्टार्ट हुआ था और टी ट्वेंटी दो हज़ार पाँच ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे। और आप सभी को पता भी होना चाहिए कि भारत हमारा अभी जीता था। और हाल ही में जो 2019 का दोस्तों, जो हाल ही में 2019 में हुआ था, इसमें कौन जीता था मालूम है? इसमें इंग्लैंड जीता था। ठीक है, कौन है? इंग्लैंड। याद रखिएगा इंग्लैंड विनर था टी ट्वेंटी में, क्या वर्ल्ड कप में। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो आपके स्क्रीन पे आ रहा है, कहता है टिहरी बांध किस नदी पर बना हुआ है। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, सीरीज भी बहुत ही ज़बरदस्त चलेगा, अभी आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखिए ऑप्शन नंबर ए है अलकनंदा, ऑप्शन नंबर बी है भागीरथी, ऑप्शन नंबर सी है गंगा, ऑप्शन नंबर डी है हुगली। कौन सा नदी पे दोस्तों टिहरी बांध बना हुआ है? फटाफट आंसर करिए। तो चलिए आप सभी लोग मिलाइएगा, ठीक है। टिहरी बांध जो है किस नदी पे दोस्तों? तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी यानी कि भागीरथी बता रहे हो, बहुत अच्छा उनका राइट है जी, ठीक है। भागीरथी भागीरथी नदी पर जो बांध बनाया गया वो टिहरी बांध है। और आप सभी को बता दूं ये जो बांध है वह उत्तराखंड के टिहरी गांव में ही है, ठीक है। जो बांध है टिहरी गांव में ही है, जो कहाँ है तो उत्तराखंड में। तो आप सभी को याद रखना है, क्वेश्चन इस तरीके से पूछ देगा कि टिहरी बांध कहाँ है, किस राज्य में है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है उत्तराखंड, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन मेरे तरफ से आता है, आप सभी लोग बताइएगा तो गंगा नदी पर कौन सा बांध है, ठीक है। गंगा नदी पर कौन सा बांध है, जल्दी से बताइए तो आप सभी लोग, हाँ बताइए तो जल्दी से। हाँ जी, कौन सा हो जाएगा दोस्तों गंगा नदी पे, तो वो है फरक्का, ठीक है। क्या नाम है बांध का, तो फरक्का बांध, याद रख लीजिए, क्वेश्चन आ जाएगा तो आप सभी को घबराना नहीं है, ठीक है। फरक्का बांध ना, नाम है, ठीक है, याद रखिएगा, याद रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है भारत का सबसे बड़ा सौर शक्ति संयंत्र कहाँ स्थित है? यानी कि भारत का सबसे बड़ा सौर सौर ऊर्जा का महा, मतलब कि कहने का मतलब कि सौर शक्ति ऊर्जा सबसे ज़्यादा मात्रा में निकाला जाता है, बनाया जाता है, वह किस क्षेत्र में किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है नागर कोयल, ऑप्शन नंबर बी है जैसल जैसलमेर, ऑप्शन नंबर सी है कामुती, ऑप्शन नंबर डी है कच्छ कारण। किस क्षेत्र में दोस्तों, किस जगह पे सबसे बड़ा सौर संयंत्र यानी कि सबसे बड़ा सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने के लिए बहुत ही बड़ा यंत्र लगाया गया है? तो चलिए मिलाइएगा आप सभी लोग आंसर। देखिए वो कहाँ है, तो वो है कामुती में, ठीक है, कामुती में है दोस्तों, जो कि कामुती में स्थित है सबसे बड़ा सौर शक्ति संयंत्र। और यह कामुती कहाँ है, तो आप सभी लोग जानते होंगे तमिलनाडु, ठीक है, साउथ इंडिया, ठीक है, साउथ इंडिया तमिलनाडु में है, याद रखिएगा। और यहाँ पे कितना ऊर्जा होता है मालूम है, 648 मेगावाट, ठीक है, 648 मेगावाट होता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे है, कहता है इनमें से कौन सा अरब सागर का बंदरगाह है। अब यहाँ पे देखिए ये जो बंदरगाह आपको दिख रहा है ऑप्शन में, वो कौन सा अरब सागर का है। ऑप्शन नंबर ए है पणजी, ऑप्शन नंबर बी है विशाखापत्तनम, ऑप्शन नंबर सी है मंगोलिया, ऑप्शन नंबर डी है कंबोडिया। फटाफट आंसर बताइए तो आप सभी लोग। तो चलिए आप सभी लोग मिलाइएगा दोस्तों, जो इनमें से कौन सा है जो अरब सागर का बंदरगाह है। हाँ जी, तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी यानी कि विशाखापत्तनम बता रहे हो, बहुत अच्छा, उनका राइट है विशाखापत्तनम दोस्तों अरब सागर का बंदरगाह है, ठीक है, याद रखिएगा अरब सागर का है। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको जीके में देखने को मिलेगा, तो सभी बंदरगाह वाला हुआ है आप लोग देख लेना एक बार। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है इनमें से किस ग्रह की सतह ठोस नहीं है। कौन सा ऐसा ग्रह है दोस्तों जिसका सतह जो है ठोस नहीं है, यानी कि सॉलिड कहने का मतलब कड़ा नहीं है। ऑप्शन नंबर ए बृहस्पति, ऑप्शन नंबर मंगल, ऑप्शन नंबर सी शुक्र, ऑप्शन नंबर डी बुध। किस जगह? तो चलिए यहाँ पे राइट आंसर देखिएगा, ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए बृहस्पति हो जाएगा, ठीक है। बृहस्पति का जो ग्रह है इसका जो सतह है वो ठोस नहीं है, सॉलिड नहीं है। बाकी आप सभी को मंगल के बारे में पता है क्योंकि वैज्ञानिक लोग लगे हुए हैं मंगल पर जीवन व्यापन के लिए। यहाँ पे भी अब कुछ समय आने वाले समय में दोस्तों मंगल ग्रह पे भी हम लोग का जीवन बसेगा, ठीक है। तो ये तो रहा भाई। और यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बनता है कि किस ग्रह की सबसे अधिक उपग्रह हैं, ठीक है, सबसे अधिक, ठीक है, अधिक उपग्रह है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। अदर वीडियो में मैं करवा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे ज़रूरी है, अगर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है तो बहुत अच्छे तरीके से सीखें। तो यहाँ पे क्वेश्चन एक पूछा जाएगा, सबसे अधिक उपग्रह किस किस ग्रह का होता है, क्वेश्चन आ जाएगा, तो आपको क्या होगा आंसर, जल्दी से बताइए तो पहले आप लोग, इसका क्या होगा। तो चलिए देखिए आप सभी लोग जान लीजिए, सबसे अधिक जो उपग्रह है दोस्तों वो बृहस्पति का ही है, ठीक है, किसका है, बृहस्पति का ही, याद रखिएगा। हर तरह से क्वेश्चन को तैयार रखना है आपको ताकि आंसर दे सके। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पे आ गया, कहता है राज्यसभा का सभापति कौन होता है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका तो आंसर दीजिएगा दोस्तों जल्दी से फटाफट, जितना जल्दी में आप सभी लोग कोशिश करिए कि आंसर दे सके। और अभी तक से यार लाइक वाला बटन नहीं दबाए तो लाइक वाला बटन दबा दो और जल्दी से शेयर कर दो, सभी स्टूडेंट आ जाएंगे। अभी बहुत सारा एमसीक्यू करने वाले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट।
आप सब लोग संख्या को बढ़ाओ, मज़ा आता है, मुझे भी मोटिवेट होता है कि मेरे साथ बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ते हैं, तो मैं भी कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम का वीडियो बना पाऊँ आप सभी के लिए। तो चलिए यहाँ पे राइट आंसर देखते हैं। राज्यसभा का जो सभापति हो दोस्तों वो कौन होता है? वो होता है उपराष्ट्रपति, ठीक है। कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति। और जो वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है वर्तमान में, जल्दी से बताइए। राज्यसभा का सभापति तो आपको पता हो गया, हाँ जी ऑप्शन नंबर बी वाले का राइट है उपराष्ट्रपति। लेकिन वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है, जल्दी से बताइए तो। वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है? आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए देखिए यहाँ पे वर्तमान में कौन होंगे दोस्तों? हाँ जी वेंकैया नायडू, ठीक है। कौन है? वेंकैया नायडू, याद रखिएगा ना, जिनको नहीं याद है वो लोग याद कर लीजिएगा, उपराष्ट्रपति है जी वेंकैया नायडू। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया, कहता है किस देश को उगते सूरज की भूमि कहा जाता है? किस देश को उगते सूरज की भूमि कहा जाता है? Option number A Norway, option number B Japan, option number C चीन, ऑप्शन नंबर डी भारत। क्या होगा राइट आंसर, जल्दी से बताइए तो। तो चलिए दोस्तों मिलाइएगा सभी लोग आंसर। किस देश को उगते सूरज की भूमि कहा जाता है? तो वो है अपना जापान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं उनका राइट है जी जापान हो जाएगा, ठीक है। जापान में सबसे पहले दोस्तों सूरज की किरण यहीं पे सबसे पहले पड़ती है, इन्हीं के बसने वाले लोगों के पास आती है सबसे पहले किरण। अब यहाँ पे होता है कि किस देश की, किस देश को डूबते, ठीक है, अब क्या है यहाँ पे आ जाएगा डूबते सूरज की भूमि कहा जाता है, यानी कि डूबते हुए सूरज की किरण सबसे पहले किस पर पहुंचता है, कौन सा देश पे, जल्दी से बताइए आप सभी लोग कमेंट करके। यहाँ पे उगते एक है तो यहाँ पर से क्वेश्चन आ सकता है कि डूबते हुए सूरज की भूमि किसे कहा जाता है। हाँ जी, और ये क्वेश्चन है तो चलिए आंसर मिलाइएगा। देखिए किस देश को डूबते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है, तो वो है नॉर्वे, ठीक है, नॉर्वे देश को कहा जाता है दोस्तों, और यहीं पे सबसे पहले सूरज डूबता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न के लिए रेडी हो जाइए। क्वेश्चन नंबर एट आता है, कहता है जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? Option number A sitar, option number B है तबला, ऑप्शन नंबर सी है गिटार, ऑप्शन नंबर डी है वीणा। यहाँ पे पाई छूटा हुआ है, कौन सा राइट आंसर होगा?
हाँ जी, तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो हाँ जी वो है तबला से, ठीक है। हाँ जी तबला हो जाएगा, यहाँ पे तबल लिखा हुआ है, तबला कर लेना आप सभी लोग। ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं उनका राइट है, हाँ जी तबला से, ठीक है, बहुत अच्छा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे कहता है पीलिया किस अंग के संक्रमण के कारण होता है? पीलिया किस अंग के संक्रमण के कारण होता है? ऑप्शन नंबर ए है मस्तिष्क, ऑप्शन बी है यकृत, ऑप्शन नंबर सी है वृक्क, ऑप्शन नंबर डी है प्लीहा। ये क्वेश्चन आपको बायोलॉजी के तरफ से भी काम दे सकता है, साइंस में भी पूछा जा सकता है। तो चलिए देखिएगा आप सभी लोग आंसर क्या होगा जी, आंसर देखिए मिलाइए सभी लोग, ठीक है। पीलिया जो है दोस्तों किस अंग को प्रभावित करता है संक्रमण के लिए, किस अंग को? तो वह यकृत, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है। ही मालूम है पीलिया कैसे होता है? हीमोग्लोबिन जब टूटता है ना तो उसमें से पीला पीला एक द्रव पाया जाता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, बिली बिलीरुबिन द्रव, ठीक है, क्या कहते हैं, बिलीरुबिन द्रव। और इसी के कारण क्या होता है, पीलिया रोग होता है हमें। ज़्यादातर पीलिया संक्रमण वाली बीमारी है दोस्तों, और जिसे हम लोग क्या कहते हैं, हेपेटाइटिस, ठीक है, हेपेटाइटिस कहते हैं। क्या कहते हैं, हेपे हेपेटाइटिस, ठीक है, हेपेटाइटिस इस बीमारी का नाम है। जब पीलिया को रहता है तो वहाँ पे डॉक्टर लोग क्या कहते हैं, हेपेटाइटिस इसको होया हुआ है, ठीक है। और ये हीमोग्लोबिन के टूटने की वजह से होता है, जिसमें से पीला पीला द्रव निकलने लगता है। इसके कारण हमारा यकृत होता है, इस पर भी प्रभाव पड़ता है संक्रमण का सबसे ज़्यादा। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस कहता है चंपारण में किसानों को किसकी खेती करने के लिए तीन कठिया पद्धति लागू की गई थी? ऑप्शन नंबर ए अफीम, ऑप्शन बी है सोरा, ऑप्शन नंबर सी है नील, ऑप्शन नंबर डी है सभी। चंपारण में किसानों को किसकी खेती के लिए तीन कठिया पद्धति को लागू किया गया था अंग्रेजों के द्वारा? हाँ जी बहुत अच्छा, वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नील की खेती के लिए दोस्तों। हाँ जी नील की खेती के लिए। और फिर इसके बाद गांधी जी आए चंपारण में और फिर उसके बाद आंदोलन किए और तीन कठिया पद्धति को किसानों के बीच से हटा दिया गया और वो मनचाहा अपना जीवन के लिए व्यतीत करने लगे। और उसी समय से गांधी जी अपना रूप धारण करने लगे थे। और इनका फिर स्वतंत्रता सेनानी में भी बहुत अच्छा खासा नाम है, आप सभी जानते ही होंगे, कौन बच्चा बच्चा तक जानता है गांधी जी को। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है पहले वित्त आयोग का गठन नीचे का, देखिए पहले वित्त आयोग का गठन नीचे का उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया, इसके अध्यक्ष थे। देखिए यहाँ पे कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, मैं कहता हूँ पहला जो वित्त आयोग का गठन हुआ था दोस्तों कब हुआ था? तो वो था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन थे? सबसे प्रथम, सबसे प्रथम अध्यक्ष कौन थे पहला वित्त आयोग का? Option number A K C Neogy, option number B है K C Pant, option number C है के संथानम, ऑप्शन नंबर डी है why we Chavan. Chavan कौन होगा जी? तो चलिए देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे मिलाइएगा सभी लोग। पहले वित्त आयोग का गठन वो था, कब हुआ था? यहाँ से आप लोग याद कर लीजिए जी। पहला वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। और उस समय के सबसे आ, मतलब उस समय का अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे केसी नियोगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं उनका राइट है, केसी नियोगी, ठीक है, याद रखिएगा ना। प्रथम वित्तीय आयोग का गठन के समय इसके अध्यक्ष कौन थे? तो केसी नियोगी। क्वेश्चन पूछेगा। चलिए जी क्वेश्चन नंबर बारह कहता है पूर्वी समुद्रों को स्वामिनी का नाम है। पूर्वी समुद्रों की स्वामिनी का नाम है किस देश को कहते हैं? Option number A Sri Lanka, option number A Pakistan, option C Burma, option number D है भारत। जल्दी से बताइए। तो चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर मिलाइएगा। हाँ जी वो हो जाएगा श्रीलंका, यानी कि ऑप्शन नंबर ए श्रीलंका हो जाएगा, ठीक है। पूर्वी समुद्रों की स्वामिनी किसे कहा जाता है? तो श्रीलंका को। अब देखिए जो क्वेश्चन आया हुआ था 2020 में कि city of city dreaming city, ठीक है, सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पाइरस, इसी प्रकार से आया हुआ था, city of dreaming dreaming spires, spires के नाम से कौन सा क्षेत्र जाना जाता है? तो यहाँ पे क्या हो जाता? ऑक्सफोर्ड, ऑक्सफोर्ड हो जाता है, ठीक है, ऑक्सफोर्ड जो है यहाँ पे ये हो जाता। और जो अगला जो आता है दोस्तों वो होता है एम्पायर, ठीक है। देखिएगा क्वेश्चन आएगा यहाँ से, हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाइए, यहाँ पे हो जाएगा, रुक जाइए, एम्पायर, ठीक है। एम्पायर सिटी के नाम से कौन जाना जाता है मालूम है? ये होगा न्यूयॉर्क। बहुत सारे विद्यार्थी लोग न्यूयॉर्क मार के आए हैं, तो ये होगा न्यूयॉर्क, ठीक है, न्यू यॉर्क, ठीक है, स्पाइरस, ठीक है, एम्पायर सिटी के नाम से क्या हो जाएगा? न्यूयॉर्क हो जाएगा। और वही सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पाइरस के नाम से क्या हो जाएगा? ऑक्सफोर्ड हो जाएगा। और यहाँ पे तो आपको पता ही है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।